नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। शुक्र अपनी राशि बदलने जा रहे हैं। तीन राशि वालों के लिए शुक्र बहुत ही अच्छे शुभ परिणाम देंगे। दो राशि वालों को थोड़ा सावधान रहना होगा। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन के बटन को दबाइएगा, Facebook और Instagram पर भी हमें फॉलो करिएगा। शुक्र इस समय कर्क राशि में है। इकतीस अगस्त को शुक्र सिंह राशि में चले जाएंगे और फिर उसके बाद 24 तारीख को कन्या राशि में, 24 सितंबर को। तो शुक्र धन के कारक ग्रह हैं, शुक्र लग्जरी के कारक ग्रह हैं, प्यार के कारक ग्रह हैं। शुक्र बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर शुक्र अच्छा है तो समझ लीजिए जीवन में सुख है। अगर शुक्र अच्छा नहीं तो माँ लक्ष्मी की कृपा नहीं। जो कंगाल होता है, जो गरीब होता है, उसका शुक्र खराब होता है। जो अमीर होता है, धनवान होता है, उसका शुक्र अच्छा होता है। बाकी ग्रहों का भी योगदान होता है, लेकिन शुक्र का मजबूत होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर शुक्र खराब है तो आपके लिए परेशानियां बढ़ती चली जाएंगी। तो आइए जानते हैं बारह राशियों में से किन राशियों को इस सितंबर के महीने में खुशियां और कुछ को किसको थोड़ा सा संघर्ष करना पड़ेगा। आइए शुभारंभ करते हैं। मेष राशि। मेष राशि के लिए कुछ अद्भुत बढ़िया शानदार समय है। कैरियर में बहुत तरक्की करेंगे, आपके रिश्तों में बहुत अपनापन होगा। आप अगर शादीशुदा है तो आपका दाम्पत्य जीवन अच्छा, कुंवारे हैं तो आपकी शादी के योग हैं। मकान खरीदने के लिए आप कहीं पर इन्वेस्टमेंट वगैरह भी कर सकते हैं। शुक्र आपके पांचवें भाव में होंगे तो प्रेम संबंध, वैवाहिक जीवन, शिक्षा के क्षेत्र में, भाग्य के क्षेत्र में अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। तो आप लोगों के लिए चांदी ही चांदी है। वृषभ राशि, आपको आपकी की गई मेहनत का, आपके किए गए काम का रिजल्ट अच्छा मिलेगा। आपकी राशि के स्वामी है। स्वास्थ्य में थोड़ा सा गड़बड़ हो सकती है, डॉक्टरी सलाह लेते रहिएगा। कुछ खर्चे बढ़ सकते हैं, ये खर्चे ऐशो आराम में बढ़ेंगे तो, और ऐसे खर्चे बढ़ेंगे जो जरूरी भी होंगे, लेकिन इन खर्चों को बहुत ज़्यादा मत बढ़ाइएगा, नहीं तो तकलीफ हो जाएगी। राजनीति से जुड़े हैं तो लाभ होगा। मिथुन राशि, काफ़ी भागदौड़ रहेगी, लेकिन रिजल्ट भी अच्छा मिलेगा। कार्यों को पूरा करने के लिए आप अपने दम पर पूरी मेहनत करेंगे। आपको आपके घर की महिलाओं का सहयोग मिलेगा, चाहे वो माँ हो, पत्नी हो, बहन हो। आप दूसरों की मदद इस समय में नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप स्वयं ही अपने कामों में बहुत व्यस्त होंगे। स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा चिंता आपको रहने रखनी पड़ेगी। वाहन इत्यादि ठीक से चलाइएगा। बेकार के फालतू की दोस्ती यारी, फालतू की बुरी आदतें, फालतू के खर्चों से दूर रहिएगा। कर्क राशि, आपके थोड़े से खर्चे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। कुछ लोगों को गले में खराश या खांसी की समस्या हो सकती है या कोई और समस्या हो सकती है, डॉक्टर की सलाह लें। तला भुना भोजन कम खाएं और व्यवसाय से जुड़े लोगों को कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। आपको सफ़ेद और खट्टे पदार्थ से बहुत दूर रहने की सलाह दी जाती है। और गरीबी में भी आप बहुत अच्छा करेंगे। जो लोग गरीब हैं कहीं ना कहीं वो थोड़ा सी कोशिश से अमीर बनने की तरफ पहला कदम उठाएंगे। तो कर्क राशि वालों के लिए खर्चे ज़्यादा हैं, लेकिन कहीं ना कहीं खर्चों से होने वाले कामों का रिजल्ट भी बेहतर आता हुआ दिखाई पड़ेगा। सिंह राशि, आपके लिए शुक्र का यह गोचर धन और वाणी स्थान पर है, तो आपको न, कुछ नए रास्ते आमदनी के बढ़ते हुए दिखाई पड़ेंगे। कहीं से पुराना रुका फंसा धन, लॉटरी, शेयर मार्केट में से धन मिल सकता है। व्यापार के बड़े बड़े सौदे हो सकते हैं जिसमें अचानक धन हो सकता है। व्यापारिक प्रस्तावों में वृद्धि होगी। कुछ बढ़िया आपको साझेदारी वाले काम मिलेंगे। मार्केटिंग, वकील, जज इत्यादि से जुड़े जो लोग हैं, बैंक और शिक्षा से जुड़े जो लोग हैं, उनका भाग्य बनता हुआ नजर आ रहा है। कन्या राशि अच्छा रहेगा आपके लिए गोचर। आपको वेतन में वृद्धि होती हुई दिखाई पड़ेगी। आपकी गद्दी भी ऊंची होगी, प्रमोशन भी मिले, मिलेगा। फिल्म, टीवी, मीडिया के लोगों को बहुत अच्छे अवसर मिल सकते हैं। इस समय में किसी भी प्रकार के दलाल के हाथों कोई चीज को पूरा कराने की कोशिश मत करिएगा। तुला राशि, आपको शुक्र या गोचर विशेष लाभ देगा। आपके लिए रोजगार के रास्ते खुलेंगे। आपके लिए कि, बहुत सारे नए रास्ते खुलते हुए नजर आ रहे हैं। नौकरी पेशा करने वालों को पदोन्नति मिलेगी। व्यापारियों का लाभ बहुत बढ़ेगा। सीनियर ऑफिसर से साथ होगा और पुरस्कार भी मिल सकता है। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आप अपनी जमीन पर बहुत अच्छी फसल बोकर भी देश का नाम रोशन करेंगे। वृश्चिक राशि, जो लोग व्यवसाय करते हैं उनके लिए ये गोचर बहुत अच्छा रहेगा। आप आयात निर्यात, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करते हैं तो ठीक रहेगा। आप, आपको मुनाफा भी होगा। आपको धन का निवेश भी धीमे धीमे करना होगा। आप जो भी काम कर रहे हैं उसमें पैसा सोच समझ कर लगाइएगा। विदेश यात्रा के मौके मिल सकते हैं। घर में पैसे ज्यादा खर्च हो सकते हैं घर की जरूरतों को लेकर। धनु राशि, आपके लिए ये गोचर परेशानियों भरा रहेगा। मन में, दिल में कुछ अजीब सा घबराहट रहेगी। परिवार के लोगों के साथ तू तू मैं मैं हो सकती है। बिजनेसमैन है तो बिजनेस में पैसा लगाने से बचना चाहिए। जो पुराना बिजनेस है उसी को संवारे, नए के चक्कर में ना पड़े। नई खरीदारी करने के लिए यह समय ठीक नहीं है। मकर राशि, आप इस अवधि में कुछ खर्चा ज्यादा कर पाएंगे। आपके पास पैसा धीमे धीमे आएगा, खर्चे ज्यादा होंगे। आप अपने परिवार को, को भी प्रभावित करेंगे। इस गोचर के दौरान सुख और दाम्पत्य जीवन में भी छोटी मोटी बाधाएं आ सकती है। आप थकान का महसूस कर सकते हैं। शुगर, हृदय संबंधी बीमारियां आपको परेशान कर सकती है। समस्याओं से पीड़ित है तो स्वास्थ्य पर भी पूरा ध्यान देना होगा आपको। स्वास्थ्य पर भी आपको पूरी नजर बना के रखनी होगी। कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले अविवाहित लोगों को उनकी शादी जल्दी हो जाएगी, भाग्यशाली रहेंगे, अच्छा मुनाफा कमा लेंगे, घर गृहस्थी के कामों में का एक नया अनुभव प्राप्त होगा। नौकरी करने लोगों को प्रमोशन होगा। मीन राशि, शुक्र का गोचर मीन राशि वाले लोगों के लिए करियर को लेकर बहुत सावधानी भरा है। वो करियर से जुड़ा हुआ कोई भी फैसला आप जल्दबाजी में ना करें। प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ की समस्याओं को समझें, उनसे लड़ें। आपको हर कदम पर बहुत धैर्य बनाकर काम करना होगा। इस दौरान आपके नवीनीकरण के लिए, घर में कुछ बदलाव करने के लिए आपको सहयोग दिया जाएगा घर परिवार के लोगों का। और आप दिन भर में कोई ऐसा काम ना करिएगा जिससे आपको किसी से कर्जा लेना पड़े, तो इस बात का भी बहुत ध्यान रखिएगा। तो ये था आने वाले शुक्र का परिवर्तन। तो उम्मीद करता हूँ कुछ राशि वालों ने इस परिवर्तन को सुना तो उनके लिए लाभ के सौदे हैं, कुछ लोगों ने नहीं सुना तो दोबारा सुन लें। अगर शुक्र क्या है, शुक्र है माँ लक्ष्मी, शुक्र है आपकी पत्नी, शुक्र है धन दौलत, शुक्र है चमकता हुआ सबसे बड़ा तारा। अगर इन सब चीज़ों का आपने ध्यान रखा तो फिर आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और आप आगे बढ़ते चले जाएंगे। तो खुश रहिए, आनंद में रहिए, मुस्कुराते रहिए। हरिओम, नमस्कार।